Let's improve English. आप मुझे फ़ोन कर देते, आप मुझे बता देते, आप उसे बाहर निकाल देते। जब हम किसी को ऐसा कहते हैं कि आप ऐसा कर देते, आप वैसा कर देते, इस तरह के सेंटेंसेस के लिए हम English में कैसे कह सकते हैं? इसी तरह के कुछ सेंटेंसेस, काफ़ी यूजफुल हिंदी सेंटेंसेस का English Translation मैं आपको इस video में सिखाने वाला हूँ। इस video को एंड तक ज़रूर देखना। You are certainly going to improve your English. You are not going to regret watching this video. I assure you. आप मुझे फ़ोन कर देते। You could have called me up. You could have called me up. Could have का मतलब होता है कि आप ऐसा कर सकते थे पास्ट में। अगर आप चाहते तो कर सकते थे, आपके बस की बात थी, आप ऐसा कर सकते थे। तो हिंदी में जब हम ऐसा कहते हैं तो सेंस वही होता है। आप मुझे फ़ोन कर देते। You could have called me up, यानी आप मुझे फ़ोन कर देते, आप मुझे बता देते। You could have told me. You could have told me. आप उसे बाहर निकाल देते अगर वो ज़्यादा परेशान कर रहा था तो। You could have thrown him out. You could have thrown him out. तो जब भी आपको किसी को कहना हो कि आप ऐसा कर सकते थे पास्ट में, जब आप ऑप्शन दे रहे हैं किसी को कि आप ऐसा कर सकते थे, तब somebody could have done something. आपने मुझे मेरे पुराने दिन याद दिला दिए। मुझे सब्जी लानी है, याद दिला देना। तुमने मुझे याद क्यों नहीं दिलाया दरवाज़ा बंद करना है सोने से पहले। इस तरह के सेंटेंसेस के लिए English में हम कैसे कहेंगे? रिमाइंड वर्ब का यूज़ करेंगे। You reminded me of my old days, यानी तुमने मुझे मेरे पुराने दिन याद दिला दिए। रिमाइंड के साथ हम ऑफ प्रेपोजिशन का यूज़ करते हैं। You reminded me of my old days. मुझे सब्जी लानी है, याद दिला देना। Remind me to bring vegetables. Remind me to bring vegetables. तुमने मुझे याद क्यों नहीं दिलाया दरवाज़ा बंद करना है? Why didn't you remind me to close the door? Why didn't you remind me to close the door? ज़्यादा हीरो मत बन उसके सामने, तू ज़्यादा हीरो बन रहा है। राधा को बचा के वो लोगों की नज़रों में हीरो बन गया। Don't act like a hero in front of her. Don't act like a hero. एक हीरो बनने की कोशिश मत कर, ज़्यादा हीरो मत बन। राधा को बचा के वो लोगों की नज़रों में हीरो बन गया। He was hailed as a hero after saving Radha. He was hailed as a hero. Somebody was hailed as a hero, यानी उसने कुछ बहादुरी का काम किया कि सब उसकी तारीफ करने लगे, सब उसके गुणगान करने लगे। He was hailed as a hero after saving Radha. मैं रोज़ अपना राशिफल देखता हूँ। क्या लिखा है आज आपकी राशि में? तो फ्रेंड्स, इसके लिए English में कैसे कह सकते हैं? I read my horoscope every day. I read my horoscope every day. शायद आप सोचें कि देखने को तो सी बोलते हैं, फिर हम रीड क्यों बोल रहे हैं? सी भी आप बोल सकते हैं, लेकिन ये English में कॉलोकेशंस का कमाल है। कॉलोकेशंस का मतलब होता है कुछ ऐसे कॉम्बिनेशंस होते हैं जो सर्टेन वर्ब्स के साथ यूज़ किए जाते हैं, नाउन्स के साथ यूज़ किए जाते हैं। तो हॉरोस्कोप के साथ जनरली रीड का यूज़ किया जाता है। I read my horoscope every day, यानी मैं अपने हॉरोस्कोप को हमेशा हर दिन देखता हूँ। क्या लिखा है आज आपकी राशि में? तो अगर हम कहेंगे what is written in your horoscope, तो मीनिंग क्लियर हो जाएगा, ग्रामर भी सही है, लेकिन कॉमन तरीका नहीं है बोलने का। कॉमनली ऐसे कहते हैं what does your horoscope say today, what does your horoscope say today.
किसके पास फुर्सत है तुझसे गप्पे लड़ाने की? मुझे बैठने तक की फुर्सत नहीं। फुर्सत होती तो मैं वहाँ जाता। ये फुर्सत वर्ड है हर सेंटेंस में। इस तरह के सेंटेंसेस को हम कैसे कह सकते हैं? Who is at leisure to gossip with you? Who is at leisure? If you say that somebody is at leisure, it means he has a lot of time to spend on something. So he has a lot of time, he's free. Who is at leisure to gossip with you? तुझसे गॉसिप करने के लिए, गप्पे लड़ाने के लिए, इधर उधर की बात करने के लिए किसको फुर्सत है? मुझे बैठने तक की फुर्सत नहीं। At times we find ourselves to be very busy, to be on the go. I am not even free to sit. I am not even free to sit. बैठने तक की फुर्सत नहीं है। फुर्सत होती तो मैं वहाँ जाता। अगर हम ध्यान से देखें तो इस सेकंड कंडीशनल सेंटेंस है। अगर ऐसा होता तो वैसा होता। I would go there if I were free. आप जानते होंगे कि इसका ऑर्डर हम चेंज भी कर सकते हैं। We can say if I were free I would go there. I would go there if I were free. इस दीवार में ये सीलन कैसे आ गई? इस दीवार में ये सीलन कैसे आ गई? तो फ्रेंड्स, इसे English में कैसे कह सकते हैं? जैसे कहना है, इस सीलन से बचने के लिए मैं क्या करूं? ये सीलन ज़मीन से आ रही है। तो इन सेंटेंसेस के लिए हम कैसे कह सकते हैं? How did this wall get damp? How did this wall get damp? ये वॉल डैम्प कैसे हो गई? If something is damp, it is slightly wet. सीलन के लिए हम इस वर्ड का यूज कर सकते हैं। इसकी एक नाउन फॉर्म भी होती है। What should I do to avoid this dampness? इस डैम्पनेस को अवॉइड करने के लिए मैं क्या कर सकता हूँ? मुझे क्या करना चाहिए? क्या करूँ मैं? What do I do to avoid this dampness? Friends, वैसे डैम्प को भी एज ए नाउन हम यूज कर सकते हैं। ये सिलन ज़मीन से आ रही है। This damp is rising from the ground. कई बार आपने देखा होगा कि फर्श के पास पास जो दीवार होती है नीचे नीचे, वो सिलन आ जाती है उसके ऊपर, वो गीली हो जाती है, यानी नीचे से कोई पानी लीक कर रहा होता है ऊपर की तरफ। इस तरीके से कुछ सिस्टम है। This damp is rising from the ground, यानी ये सिलन ज़मीन से आ रही है। तो फ्रेंड्स, डैम्प और डैम्पनेस दोनों ही नाउन्स की तरह यूज़ हो सकते हैं, और डैम्प तो एडजेक्टिव की तरह भी यूज़ होता है, जैसे आपने यहाँ पर देखा, how did this wall get damp. ज़रूरी नहीं है कि इस डैम्प का यूज़ आप दीवारों के लिए करेंगे। कोई भी चीज़ अगर थोड़ी सी गीली है, गीली गीली सी है, उसके लिए आप डैम्प यूज़ कर सकते हैं। Give me some damp cloth, मुझे कोई गीला सा कपड़ा देना। आपके लिए चाय बनवा दूं, जब कोई आता है हमारे घर तो हम कहते हैं ना आपके लिए चाय बनवा दूं, तो इसको हम ट्रांसलेट करें तो इसे कह सकते हैं do you want me to get some tea made for you. क्या आप चाहते हैं कि मैं आपके लिए कुछ चाय बनवा दूं, थोड़ी चाय बनवा दूं? गेट समथिंग डन हम कहते हैं ना किसी से कुछ करवाने के लिए, लेकिन ये ज़्यादा अच्छा नहीं लगा, ये हो गया डायरेक्ट ट्रांसलेशन। लेकिन कॉमन वे इसको कहने का क्या है, ऐसे भी कह सकते हैं do you want me to offer you some tea, do you want me to offer you some tea. But the most common way is would you like to have some tea, would you like to have some tea. तो जब आप किसी को कुछ खाने पीने की चीज़ ऑफर कर रहे हैं, the best way to say is would you like something to eat, would you like something to have, drink. वो किसी एंगल से एक मंत्री नहीं लगता। तो मैं किस एंगल से मैं भिखारी नजर आ रहा हूँ?
इन सेंटेंसेस को हम English में कैसे कह सकते हैं? He doesn't look like a minister from any angle. He doesn't look like a minister from any angle. तुम्हें किस एंगल से मैं भिखारी नजर आ रहा हूँ? From which angle do I look like a beggar to you? From which angle do I look like a beggar to you? तुम्हें तो बात बात पे गुस्सा आता है, बात बात पे गुस्सा करते हो तुम। You lose your temper on petty things. Petty means something which is small and unimportant. You lose your temper on petty things. यानी बहुत छोटी छोटी बातों पे गुस्सा करते हो, बात बात पे गुस्सा आता है तुम्हें तो। खुंदक में आके उसने कैमरा तोड़ दिया। कहते हैं ना, खुंदक में आके किसी ने कुछ कर दिया, गुस्से में आके किसी ने कुछ कर दिया। He broke his camera in a fit of temper. He broke his camera in a fit of temper. हो सकता है कोई वीडियो वगैरह बना रहा होगा, बन नहीं पा रही होगी ढंग से, तोड़ ताड़ दिया। <laughs> फ्रेंड्स, आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। इसी तरह से अपनी English को इम्प्रूव करते रहने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। Thank you very much for watching this video lesson. We'll talk in the next one. Till then, take care and bye bye.